हिंदी टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में ड्रामा कभी खत्म नहीं होता। इस शो में दिखाए जा रहे पौद्दार हाउस में कुछ न कुछ होता रहता है। बीते एपिसोड में आपने देखा था कि दादी सा ने अभिरा और अरमान को पोद्दार हाउस से निकल जाने का फैसला सुना दिया है, जिस वजह से अभिरा दादी सा के पैरों में गिरकर माफी मांग लेती है, लेकिन कावेरी पोद्दार को अपनी पोता बहू पर तरस नहीं आता। इसी वजह से रूही अरमान को नसीहत देती है कि वो अभिरा को छोड़ दे और इस घर में खुशी खुशी से रहे। रूही की ये बातें अभिरा भी सुन लेती है। आज की एपिसोड में आप देखेंगे कि अभिरा अरमान को अपनी बातों से मना लेगी कि उसे ये घर छोड़ देना चाहिए। अभिरा अरमान को बोलती है, तुम बचपन से इस घर में रहे हो, मेरा क्या है, मैं तो पहले भी अकेली रह चुकी हूँ, मैं यहाँ से जाकर हॉस्टल में रह लूंगी। पहले मेरे पास मम्मा थी लेकिन अब मैं अकेली ही रह लूंगी। इसके बाद अभिरा अरमान के साथ ढेर सारी फोटोज क्लिक करती है ताकि वह उसे यादों की तरह सजा चुके और फिर दोनों सो जाते हैं। अरमान रात को जैसे ही कमरे से बाहर जाता है तो अभिरा रोते हुए अपना सारा सामान पैक करने लग जाती है। सीरियल में आगे देखने के लिए मिलेगा कि सुबह सुबह दादी सा अरमान को बताती है, तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए घर देखने से मना कर दिया है, लेकिन मैंने सारे इंतजाम कर दिए हैं। ये बात सुनकर अरमान अपनी दादी सा से कुछ कहने ही वाला होता है कि उसकी माँ विद्या यहाँ आ जाती है और चिल्लाकर बोलती है, तू अपनी बातें अपने पास ही रख अरमान। इसके बाद वे अपनी सास कावेरी पोद्दार को बोलती है, इस बार तो आप भी अपना फैसला अपने पास ही रखे। माँ सा विद्या के मुंह से ऐसी बात सुनकर घर का हर एक इंसान हैरान रह जाता है। विद्या अपनी सासू माँ से साफ बोलती है कि अरमान यहाँ से कहीं नहीं जाएगा, वो इस घर का बेटा है और ये परिवार टूट नहीं सकता। विद्या अपनी सासू माँ से पूरी बहस कर लेगी। कावेरी पोद्दार बोलेगी, क्या वे इस लड़की को भी परिवार कहती है जिसे सिर्फ अपने बारे में सोचना आता है? इस पर विद्या बोलती है, अगर रूही ये गलती करती तभी आप उसे निकाल देती, अगर क्रिश या फिर बाकी से ये गलती होती तब भी ऐसा व्यवहार होता, फिर अरमान के साथ सौतेला बर्ताव क्यों? माना अरमान मेरा खून नहीं है, लेकिन आपका तो है विद्या। कि ये बातें सुनकर कावेरी बोलती है, सुना था कि पति पत्नी की भाषा बोलता है, लेकिन आज सास भी बहू की भाषा बोल रही है, लेकिन घर में अनुशासन भी मायने रखते हैं। इस पर विद्या बोल देती है, अगर अनुशासन ज्यादा सख्त हो जाए तो अत्याचार में बदल जाते हैं। हालांकि अगले एपिसोड में दोनों की बहस और होने वाली है। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अरमान रूही से कहेगी कि तुम मेरी वजह से अगर छोड़कर जा रही थी ताकि मेरे लिए सब सही हो और मुझे कोई फैसला ना लेना पड़े। रूही अरमान से पूछती है कि उसने क्या फैसला लिया था। अरमान कहता है उसे क्या फर्क पड़ता है। अभिरा अरमान से कहती है कि फर्क पड़ता है और कहती है कि मैं भी जानना चाहती हूँ तुमने किसे चुना था। दूसरी तरफ दादी सा कियारा से पूछती है कि वह रूही को अपने साथ लेकर कहाँ गई थी। कियारा कहती है कि वह अपने दोस्त के यहाँ होली की पार्टी में गई थी। दादी सा गुस्से में।
कियारा पर हाथ उठा देती है, लेकिन गलती से अभिरा कियारा के आगे आ जाती है और उसके चांटा पड़ जाता है। अभिरा दादी सा से कहती है कि इस परिवार में सभी लोग उससे सच बोलने से डरते हैं, क्यों इस घर में सच बोलने का इनाम थप्पड़ मिलता है। दादी सा विद्या पर गुस्सा करती है। अभिरा दादी सा से कहती है कि परिवार के लिए उसका प्यार हार रहा है और आपके लिए मेरी नफरत जीत रही है।